नमस्कार, आप देख रहे हैं News Express, आपके साथ मैं हूं अपूर्व मिश्रा। आए दिन दुनिया भर में नए नए प्रयोग होते रहते हैं, वो चाहे विज्ञान से जुड़ी चीजें हों या फिर खाने पीने का सामान हो। जीवन परिवर्तन का नाम है और इसमें बदलाव होते रहने भी चाहिए। लेकिन पिछले कुछ दिनों में वैज्ञानिकों ने एक ऐसा काम किया जिसको लेकर अब सोशल मीडिया पर चर्चाएं हो रही हैं। दरअसल वैज्ञानिकों ने पिछले साल नवंबर के महीने में कुछ शराब की बोतलें अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्पेस में भेजी थी। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। वैज्ञानिकों ने अंतरिक्ष में रिसर्च के लिए किसी जानवर या किसी अंतरिक्ष यात्री को नहीं, बल्कि 12 शराब की बोतलों को भेजा है। दिलचस्प बात यह भी है कि ये सभी महंगी फ्रेंच वाइन है। यही वजह है कि लोग इसे लेकर कई तरह के सवाल कर रहे हैं। वो जानना चाहते हैं कि आखिर nasa ये शराब की बोतलें अंतरिक्ष में भेजकर क्या रिसर्च करना चाहता है। आखिर अंतरिक्ष में ऐसी क्या चीज है जिसके लिए शराब की बोतलें भेजने की जरूरत पड़ गई? क्या ये बोतलें किसी एलियन के लिए भेजी गई हैं या फिर अंतरिक्ष में कोई बड़ी शराब की पार्टी होने की तैयारी हो रही है? अगर नहीं तो इसकी सही वजह आखिरकार है क्या? अब इसको लेकर जितने मुंह उतनी बातें हो रही हैं। कई लोगों ने तो यह तक कह दिया है कि यह शराब अंतरिक्ष वैज्ञानिकों के लिए भेजी गई है। आखिर इसकी असल वजह क्या है? चलिए आपको इसमें और ज्यादा नहीं उलझाते हैं, आपको इसकी हकीकत बता ही देते हैं। दरअसल ये बात बिल्कुल सच है कि अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्पेस में 2 महीने पहले अंतरिक्ष में 12 फ्रेंच वाइन को भेजा गया। ये सभी शराब की बोतलें काफी महंगी हैं और अपने स्वाद के लिए काफी मशहूर हैं। ये वाइन बोर्दो रेड वाइन है जो उच्च गुणवत्ता वाली मानी जाती है। ब्रिटेन के मशहूर अखबार the independent के मुताबिक nasa ने जो शराब की बोतलें अंतरिक्ष में भेजी हैं उसकी एक खास वजह है। ये शराब किसी वैज्ञानिक या किसी पार्टी के लिए नहीं भेजी गई है, बल्कि इन्हें अंतरिक्ष में भेजने का एक बहुत खास मकसद है। दरअसल यह खास प्रयोग france की bordeaux university, बवेरिया और लक्समबर्ग में स्टार्ट स्पेस कार्गो अनलिमिटेड दोनों मिलकर कर रहे हैं। ये बोतलें एक खास एक्सपेरिमेंट के तहत अंतरिक्ष में भेजी गई हैं। ये सारी बोतलें 1 साल से 3 साल तक अंतरिक्ष में रहेंगी। वैज्ञानिक इसके जरिए ये जानने की कोशिश करेंगे कि अंतरिक्ष स्टेशन में इतने वक्त तक अगर शराब को रखा जाता है तो उस पर असर क्या होता है। यह सब इसलिए भी दिलचस्प हो जाता है क्योंकि वहां zero gravity होती है और स्पेस का रेडिएशन होता है। ऐसी परिस्थितियों में अगर वाइन को रखा जाता है तो क्या उसका स्वाद बदल पाएगा या फिर ये वाइन खराब हो जाएंगी।
इन बोतलों को धातु के डिब्बे में पैक किया गया है ताकि वो टूटे नहीं। वैज्ञानिकों का कहना है कि इस शराब को बनाने में यीस्ट और जीवाणुओं का इस्तेमाल किया गया है। इसमें थोड़ी सी रासायनिक प्रक्रिया भी शामिल है, जिससे अंतरिक्ष में रिसर्च करने में आसानी होती है। एक तरफ जहां 12 बोतलें अंतरिक्ष में भेजी गई हैं, वहीं पृथ्वी पर भी कुछ बोतलों को संरक्षित किया गया है। ये सभी बोतलें 18 डिग्री के तापमान में रखी गई हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक जब अंतरिक्ष की शराब वापस धरती पर आएगी तो इन दोनों के स्वाद की तुलना की जाएगी, जिससे यह पता चल सकेगा कि बदले हालात में खाने के सामान पर कैसा प्रभाव पड़ सकता है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी nasa के मुताबिक यह प्रयोग एक अंतरिक्ष वातावरण में जटिल मल्टी कंपोनेंट तरल पदार्थों की उम्र बढ़ने को समझने में मदद करेगा। इस प्रयोग का लक्ष्य खाद्य के लिए नए स्वाद और गुणों को विकसित करना है। अगर इन बोतलों में भरी शराब के स्वाद और गुणवत्ता में इजाफा होता है तो शराब उद्योग में एक नई क्रांति आएगी। तो अब आपको समझ आया कि यह शराब की बोतलें अंतरिक्ष में किसी पार्टी वार्टी या एलियंस के लिए नहीं भेजी गई हैं। इसके लिए एक अहम मकसद है और वो आपके स्वाद में बढ़ोतरी की खोज करने का मकसद है। हालांकि आपको बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब वाइन को अंतरिक्ष में भेजा गया हो। इससे पहले भी साल 1985 में फ्रांसीसी अंतरिक्ष यात्री भी एक शराब की बोतल को अपने साथ ले गए थे। वो ये शराब उस वक्त ले गए थे जब वो डिस्कवरी शटल पर यात्रा कर रहे थे। तो इंतजार कीजिए वैज्ञानिकों की इस नई खोज का। अगर सब कुछ ठीक रहा तो अपने नए स्वाद और नए अंदाज की वाइन का स्वाद मिल सकता है।